ज्यादा तर इनसान डरता है बड़े जानवरों से जैसे टाइगर, भालू, शेर और मगरमच जैसे खुकार पराणियों से मगर दुनिया में कुछ ऐसे भी जीव हैं जो बहुत छोटे होकर भी इनसानों को काफी नुकसान पहुचा सकते हैं इतना ज्यादा नुकसान की वह हमारी जान ले सकते हैं ऐसा ही वीडियो हम आज आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें आप देखेंगे कि दुनिया के सबसे खतरनाक जानवरों के बारे में जो देखने में तो छोटे हैं और मासूम लगते हैं लेकिन है खतरनाक कौन से हैं ये खतरनाक जानवर जानने के लिए देखते रही है ये वीडियो मगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो सब्क्राइब कर लिजे ताकि ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो आप से छूट न जाए तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दुनिया भर में मैंड़को की करीब 6,000 परजातियां हैं वैसे तो ये सभी परजातियां खतरनाक नहीं हैं लेकिन इन में से कुछ ऐसी परजातियां हैं जो कि इतनी खतरनाक हैं कि एक बड़े हाथी को भी धेर कर सकती है मैंड़को की कई खतरनाक परजातियों में एक है golden poison dart frog इसके अंदर बैटरा को टॉक्सिन नाम का खतरनाक जहर पाये जाता है यह जहर इतना खतरनाक होता है कि इनसानों को मारने के लिए सिर्फ दो माइक्रो ग्राम ही काफी है एक golden poison dart frog एक बार में 10 लोगों को मार सकता है यह मैंड़क दिखने में golden color का होता है जिसकी वज़े से इसका नाम golden frog पड़ गया है इस मैंड़क का size 2 इंच के बराबर होता है इसका वज़न करीब 28 गराम होता है Central और South Africa में पाये जाने वाले golden frog के जहर का वहां के लोग कोक्रोच और चुहों को मारने के लिए इस्तिमाल करते हैं इस्टॉन फिश दुनिया में 12,000 से भी ज़्यादा जहरीली मचलिया है लेकिन इस्टॉन फिश इन में सबसे ज़्यादा खतरनाक है इंडो पैसिफिक ओशन, पश्चिम पर्शांत महासागर और हिंद महासागर में पाये जाने वाली इस मचली का साइज वैसे तो छोटा होता है लेकिन उसमें जहर की मात्रा जादा होती है जब भी इस मचली को खतरा महसूस होता है तो वह अपने शरीर को टाइट कर लेती है और अपने काटो को खड़ा कर लेती है इन मचलीों के ऐसा करने से जब भी कोई प्रानी इसके पास आता है तो यह काटे उसके शरीर को टच कर जाते हैं और कुछ सेकिंड में ही जहर फैल जाता है अगर इस मचली का काटा किसी मनुष्र को चुप जाए तो साथ सेकेंड के अंदर ही उस मनुष्र की जहर से मौत हो सकती है या फिर अगर मौत नहीं होती तो शरीर के कुछ अंग काम करना बंद कर देते हैं तो अब चलते हैं नमबर आठ की तरफ लेकिन दोस्तों यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब कर लीजे ताकि ऐसी रोचक जानकारिया आपको समय समय पर मिलती रहे नमबर एट हुडेट पुटु हुई दोस्तों आपको सुनने में यह अजीव लगेगा कि कोई चिडिया जहरीली भी हो सकती है लेकिन यह सच है वडेट पुटु हुई नाम की यह चिडिया दिखने में काफी छोटी होती है और सुन्दर भी दिखती है लेकिन इसमें जो जहर पाया जाता है वे किसी भी इंसान की जान ले सकता है पिटु ही बर्ड की वैसे तो दुनिया में 6 परजातियां पाई जाती है लेकिन हुडेड पुटे हुई उनमें सबसे ज़्यादा खतनाक होती है अगर चिडिया की चोंच या पंजे से भी किसी इंसान को खरोच लग जाए तो इंसान की बोड़ी का वो पार्ट सुन हो जाता है और यदि जहर ज्यादा ही मात्रा में इंसान के सरीर में पहुँच जाए तो उस इंसान की मोत भी हो सकती है या फिर उसको लकवा मार सकता है यह दुनिया की ऐसी पहली बर्ड है जो की जहरीली है इसी वज़े से हुडेट पुटे हुई का नाम गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकोर्ड में दर्ज है वैसे तो ये लिस्ट दुनिया के सबसे खतरनाक जानवरों की है लेकिन हम इसमें एक ऐसा धर्न दिखने वाली मक्षी का नाम भी जोड रहे हैं वो इसलिए क्योंकि यह भी काफी खतरनाक है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए आम तोर पर घरों में दिखने वाली मक्षी की तरह ये टीशीट फ्लाई भी दिखाई देती हैं जिसका आकार आठ से सत्रह मिलीमीटर तक हो सकता है ट्रोपिकल अफरिका में पाये जाने वाली इस मक्षी ने अफरिकन सिलिपिंग सिकनेस नाम की बिमारी फैलाई है अफरिका के कई लोग इस बिमारी से पीडी थें और हाँ सबसे खराब बात तो यह है कि अभी तक इस बिमारी का कोई इलाज भी नहीं है मक्षी से बचने के लिए वहाँ के लोग ज़्यादा तर पीले लाल रंग के कपड़े ही पहनते हैं क्योंकि इस रंग के पास यह मक्षी ज़्यादा नहीं आती जिससे बिमार होने का डर कम हो जाता है स्लो लोरिस दिखने में काफी छोटा और क्यूट होता है लेकिन इसके एक बार चाटने भर से ही इनसान की मौत हो सकती है जी हाँ पूरवत्तर भारत दक्षिनपूर एशिया के कुछ देशों और यूनान परांत में पाये जाना वाला स्लो लोरिस काफी खतरनाग जीव है धीरे-धीरे से चलने वाला ये जीव अगर गलती से भी किसी को अपनी जीव से चाट ले तो उसकी मौत लगबग तै होती है उसके हात पेरों में खास किस्म की नसे होती हैं जो घंटों तक लटकने पर भी सुन नहीं होती कुछ लोग slow loris को pet की तरह भी पालते हैं लेकिन ऐसा करने के लिए इसके दांतों को निकलवा दिया जाता है जिससे यह जहरीले ना रहें बॉक्स जलिफिस वैसे तो यह एक समुदरी जीव है लेकिन हमने उसको दुनिया के खतरनाग जानवरों की लिष्ट में शामिल किया है वो इसलिए क्योंकि National Oceanic and Atmospheric Administration ने इस जीव को दुनिया के सबसे विशैले और खतरनाग जानवरों में शामिल किया है बॉक्स जलिफिस पांच मील परती घंटे की रफ्तार से चलती है और इसकी लंबाई 10 फिट तक हो सकती है ज्यादा तर इंडो पैसिविक ओशन में पाए जाने वाली यह बॉक्स जलिफिस हजारों डंक मारने वाली कोशिकाओं से बनी होती है इनसे निकलने वाला जहर नि चैनल का भी से सब्क्राइब कर लें ताकि इसी तेरे की जानकरी पूर्ण आपको वीडियो मिलते रहें अब हम बात करते हैं दुनिया के खतरनाक जानवरों की लिस्ट में चोथे नंबर पर किस जानवर का नाम आता है दुनिया के खतरनाक जानवरों के लिस्ट में कौन सबसे स्पेशल है कहने को तो ये एक तरह का घूंगा है लेकिन इतना खतरनाक है कि इनसान की जान ले सकता है अपनी परजाती में सबसे विशाला कहे जाने वाला कौन स्नेल हवाई और इंडोनेशिया में पाया जाता है यह इसके चलते किसी की भी दम घुटने से मोथ हो सकती है इसलिए हम आपको सला देते हैं कि अगर समुदर किनारे कोई शैल जैसी चीज आपको पसंद आ भी जाए तो कभी उसे छूना मत यह आपकी जान ले सकता है नमबर थ्री पफर फिश साउथ इस्ट एशिया इंडिया ब जाए तो यह किसी भी व्यक्ति की जान ले सकता है पफर फिश या बलो फिश में ट्रेट्रो डो टॉक्षिन नाम का जहर पाया जाता है अगर साइनाइट से इस जहर की तुलना की जाए तो यह साइनाइट से 1200 गुना जादा जहरीला होता है इससे चकर आना सांस लेने में दिक्कत बोडी के किसी भी पार्ट में लक्वा मार जाने जैसे लक्षन दिखाई देते हैं ज्यादा तर केश में पफर फिश का शेवन करने वाले व्यक्ति की मोत तैह होती है अगर कोई बच भी जाये तो यह लंबे समय के लिए कौमा में चला जाता है नमबर टू पनल व मकडी की स्पीड काफी जादा होती है इतनी जादा कि पलक जपकने तक के समय में ही आप पर हमला कर सकती है इस मकडी के काटने से कुछ लोगों को साइकोलोजिकल प्रोब्लम भी हो सकती है नमबर वान बुलू रिंग ओक्टोपस नील रंग के दिखाई देने वाले ओक्ट उतार सकता है बुलू रिंग ओक्टोपस भी दूसरों को मामूली लगता है लेकिन खत्रा महसूस होने पर यह अलर्ट हो जाता है और इसके शरीर पर नीले रंग की रिंग दिखाई देने का मतलब है कि यह अब जहर छोड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार है इसके शरीर इतने खतरनाक हैं कि आपको इनके बारे में जानना बहुत ही जरूरी था तो अब आप कभी भी किसी छोटे जीव को मामूली समझने की गलती ना करें क्योंकि एक गलती आप पर भारी पढ़ सकती है तो कैसा लगा यह हमारा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें चैनल को सब्क्राइब करें जिससे इस चैनल की कोई वीडियो आपसे छूट ना जाए तो मैं मिलूँगा आपसे किसी और खाज जानकारी के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद